पिछले पांच वर्षों में, स्टार्ट अप ने ना केवल भारत में, बलकि पूरे विश्व में सबसे ज्यादा रोजगार दिये हैं और नए स्टार्ट अप सल्यूशन्स ने लोगों की जीवन शेली को सुगम बनाया है अगर सागर शहर के वर्थमान परिपेक्ष की बात करें, तो सागर में इस समय 80 से अधिक स्टार्ट अव भारत सरकार के स्टार्ट अप इंडिया योजना में रजिस्टर्द हैं जो मुख्य तहा, e-commerce, agriculture और online education से संबंधिध है सागर स्मार्ट सिटी की incubation center सागर स्टार्ट अव पार्क के वेब पोटल का लोका पर मत्रदेश सरकार में नगरिये विकाए एवं आवास मंत्री माननिय श्रीपोपेंद्र सिंग जी द्वारा 4 जलाई 2021 को किया गया स्पार्क इंक्यूबेशन सेंटर ना सिर्फ सागर संभाव का बलकि पूरे बुंदेल खन शेत्र का पहला सेक्टर इगनास्टिक इंक्यूबेशन सेंटर है जहां शेहर के युवाओं को ओफिस स्पेस, टेक्नोलोजी सपोर्ट, फंडिंग सपोर्ट, मेंटरशिप, सौसे अधिक स्टार्ट अप एक्सपर्ट के साथ साथ स्टार्ट अप के संचालन में आने वाली सभी समस्याओं का निराकरण किया जाएगा और यहे भी उलेखन ये हैं कि यह सभी सविधाएं शेहर के उध्धुमियों को बिलकुल निशुल्ख प्रदान की जाएंगी स्पार्ट इंक्यूबेशन सेंटर में उध्धुमियों को उनकी शमता का एहसास करने में मदद करेगा और उनके व्यवसाई को व्यापक रूख से लोगों तक पहुचाने एवं उसे प्रभावी धंग से संचानित करने के लिए सशक्त बनाएगा सागर स्मार्ट सिटी के इस इंक्यूबेशन सेंटर की भूमिका शहे के युवाओं को उध्धुमिता में शिक्षित करते हुए उनकी प्रतिभाकों और नवीन विचार को प्रुचसाहित करना है ताकि उन्हें ना केवल रोजगार चाहने वाले बल्की रोजगार फ्रदान करता के रूप में तैयार किया जा सके स्पार्क इंक्यूबेशन सेंटर शहर में अगले तीन सालों में कई सफल स्टार्ट अप्स विखसित होंगे जो ना सिर्फ सागर बलकी समूचे बुन्देल खन में रोजगार के हजारों फ्रत्यक्ष और आप्रत्यक्ष के अवसर फ्रदान करेंगे इस शेत्र की आर्थिक गदिविदिया बढ़ेंगी और स्टार्ट अप सल्यूशन्स सागर स्मार्ट सिटी के नागरिकों के जीवन स्टर में एक सकारात्मक बदलाव लेकर आएंगे स्पार्क इंक्यूबेशन सेंटर नियमत रूप से विभिन्य विश्यों पर वेबिनार, आइडिया थौन, हैक थौन और स्टार्ट अप ट्रेनिंग और्गनाईज करता है जिसकी जानकारी हमारे सोशल मेडिया हैंडिल्स पर और हमारी वेबसाइट पर उपलब्द होती है स्पार्क इंक्यूबेशन सेंटर से जुर्णी के लिए हमारी वेबसाइट www.sagrastartuppark.org पर जाकर अपना स्टार्ट अप आइडिया सब्मिट कर सकते है